सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, आपका भी फेसबुक अकाउंट यहाँ पे हैक हो चुका है तो इसका मतलब ये अभी आप टेंशन में होगे, बट डोंट वरी, टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, आप अपने फेसबुक अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। अब यहाँ पे हैकर ने अगर यूज़र नेम भी चेंज कर दिया है, फ़ोन नंबर भी चेंज कर दिया है, ईमेल आईडी भी चेंज कर दिया है, तो ऐसी स्थिति में भी आप बड़ी आसान से अपने फेसबुक अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। बस आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। ये स्टेप आप यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन करके डेस्कटॉप मोड ऑन करके भी प्रैक्टिकल मेरे साथ कर सकते हो। जो मैं बताने वाला हूँ उसे स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना है। और एक बात, ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आपने मुझे काफ़ी कमेंट किए फ्रेंड्स, इतने ज़्यादा मुझे कमेंट आ रहे हैं इस टॉपिक के बारे में और एक वीडियो बनाने के लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट भी आ रहे हैं, तो उस वजह से यहाँ पे सोचा मैंने यहाँ पे वीडियो बना दूँ एंड प्रैक्टिकल जो जो भी मुझसे हेल्प हो जाए वो मैं करूँ। तो ध्यान से वीडियो को देखिए, वीडियो देखते देखते कोई भी प्रॉब्लम आती है निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के ऊपर बस आपको क्लिक करना है। वैसे वीडियो देखते देखते वीडियो को लाइक भी कर सकते हो क्योंकि ऐसे टॉपिक बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है। ओके, तो करते start video without any wasting your time. अब एक बात मैं फिर से रिटर्न कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको डेस्कटॉप मोड पे ही सब करना है। अगर आप मोबाइल यूज़ करते हैं तो वहाँ पे डेस्कटॉप मोड ऑन ज़रूर करना क्रोम ब्राउज़र पे। मतलब स्टेप क्या है, यहाँ पे सिंपली क्रोम ब्राउज़र यहाँ पे आपको ओपन करना है। तो यहाँ पे मैं क्रोम ओपन कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है Facebook dot com and friends यहाँ पे कोई भी एक आईडी आपको लॉगिन करनी है। एग्जाम्पल के लिए ये वाली आईडी मैंने यहाँ पे लॉगिन कर दिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली सर्च फेसबुक में यहाँ पे जो भी आपका आईडी हैक हो चुका है उसे आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके फाइंड करना है फ्रेंड्स। ओके, जैसे आईडी आपको मिल जाता है तो यहाँ पे ऊपर प्रोफाइल लिंक आपको दिख जाती है, इस प्रोफाइल लिंक को आपको कॉपी करना है। ओके, वैसे आईडी शो नहीं हो रही तो आगे बताने वाला हूँ आपको क्या करना है। अब नेक्स्ट स्टेप में इस टैब को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सिंपली सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सर्च करना है how to recover hack Facebook account, या यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं how to recover hack Facebook account. तो फ्रेंड्स जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद फर्स्ट वाली लिंक आपके सामने आ जाएगी। तो सिंपली इसी वाले लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पे आप क्लिक कर देते फ्रेंड्स, तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आने वाला है। तो स्टेप पूरी तरह से अलग है फ्रेंड्स, ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे आने के बाद गेट स्टार्टेड के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, someone else get access my account, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ओके, आपका ये अकाउंट यहाँ पे एक्सेस कर लिया ना किसी ने, तो फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर ही क्लिक करना है। अब नेक्स्ट स्टेप में फ्रेंड्स यहाँ पे yes I can still log in, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फेसबुक के तरफ से एक लिंक आपको भेज दी जाएगी, तो इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, someone else got into my account without my permission, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पे ये वाला ऑप्शन भी नहीं आ रहा है तो नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है वो बताने वाला हूँ। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थोड़ी देर वेट करना है। तो थोड़ी देर वेट करने के बाद आपका आईडी यहाँ पे डिटेक्ट कर लेगा। अगर आपने पहले यहाँ पे हैक आईडी लॉगिन की थी तो ऐसी स्थिति में यही वाला ऑप्शन आपको शो होने वाला है, नहीं तो नहीं। तो यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है, जो भी पासवर्ड है नया वो यहाँ पे सिंपली सेट करना है फ्रेंड्स। एंड सेट करने के बाद बढ़िया से आपकी हैक आईडी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। वैसे मैंने जो अभी तरीका बताया वो अगर आपको नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ पे इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक कर देते तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, माय अकाउंट इज़ कॉम्प्रोमाइज़ इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। अब जो हमने प्रोफाइल लिंक कॉपी की थी फ्रेंड्स तो उसे यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। जैसे पेस्ट करेंगे सर्च के ऊपर यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी हैक आईडी डायरेक्टली आ जाएगी। तो हैक आईडी का करंट या ओल्ड पासवर्ड यहाँ पे डालना है। करंट नहीं पता है, ओल्ड होगा ना, तो वो यहाँ पे आपको डाल देना है फ्रेंड्स। अब जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे आप पासवर्ड डालेंगे एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बस आपको थोड़ी देर वेट करना है, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, something else got into my account without my permission इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड सिंपली कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है, आपका आईडी यहाँ पे लॉगिन होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, आप ओल्ड पासवर्ड भी डालेंगे तो भी बढ़िया से हैक आईडी आपका रिटर्न आ सकता है। ओके, तो ये स्टेप आपको ज़रूर डेस्कटॉप पे क्रोम ब्राउज़र ओपन करके वहाँ पे डेस्कटॉप मोड ऑन करके ट्राई करिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करके सिंपली जो नया पासवर्ड आप डालना चाहते हो वो यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे फ्रेंड्स आप पासवर्ड चेंज करेंगे हैकर के हाथ से यहाँ पे अकाउंट जाएगा एंड आप उस अकाउंट को ले सकते हैं एंड चेक कर सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। यहाँ पे आप हैक अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। अब जैसे नया पासवर्ड डालते हैं फ्रेंड्स बढ़िया से आपकी आईडी यहाँ पे लॉगिन हो जाएगी विदाउट एनी प्रॉब्लम के। अब यहाँ पे अभी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अब जानते हैं और कुछ सॉल्यूशंस, तो उसके लिए यहाँ पे मैं फिर से आईडी को लॉग आउट कर देता हूँ फ्रेंड्स। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली लॉगिन पेज पे आ जाना है। फेसबुक डॉट कॉम डालेंगे तो बढ़िया आसान से यहाँ पे आप कोई भी अदर आईडी आपकी है तो उसे लॉग आउट करने के बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, फॉरगेट पासवर्ड इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको आईडी फाइंड करना है। फ्रेंड्स आईडी कैसे कैसे फाइंड कर सकते हैं, पहले तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस से आईडी फाइंड कर सकते हो, सेकंड मोबाइल नंबर एंड तीसरा जो अब मैंने अभी आपको बता दिया यूज़र नेम या प्रोफाइल लिंक डाल के यहाँ पे आप आईडी को फाइंड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको पहले तो आईडी को फाइंड करना है, मैं ईमेल आईडी से आईडी को फाइंड करता हूँ।
अब फ्रेंड्स जैसे आप Email आईडी डालेंगे, सर्च के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको प्रोफाइल शो होने वाली है हैक आईडी की। ओके, अब यहाँ पे अगर Email आईडी शो हो रहा है आपका पहला Email आईडी, ओके, तो यहाँ पे आप बड़ी आसान से अपने आईडी को रिकवर कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आईडी शो नहीं हो रहा है तो सेकंड Email आईडी भी यहाँ पे नीचे आपको शो होने वाला है। मतलब यहाँ पे एक काम करिए, जो जो भी आपके Email आईडी है, जितने भी आपके Email आईडी है वो एक एक डाल के फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च करना है। जैसे फ्रेंड्स आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर शो नहीं हो रहा है तो इस स्थिति में आपको क्या करना है, ट्राई अनदर वे के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आने वाला है। अब यहाँ पे आने के बाद यूज़ माय गूगल अकाउंट ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, वेरी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फ्रेंड्स गूगल आईडी का यहाँ पे कोड डाल के यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करके आईडी रिटर्न ला सकते हैं। अब यहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आ रही है एंड प्रैक्टिकल और यहाँ पे जानकारी जाननी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे आई बटन पे और एक वीडियो मैंने दे दिया जहाँ पे मैंने सविस्तर आपको बता दिया और कुछ तरीके वहाँ पे मैंने प्रोवाइड किए जहाँ पे आप बढ़िया आसान से हैक अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। रिकवर इस वीडियो से नहीं कर पा रहे तो उस वीडियो को ज़रूर चेक करना, डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो चेक कर सकते हैं। तो गारंटेड में अलग सा एक सोल्यूशन अगर मिलता है तो मैं वीडियो लेके आऊँगा। ओके, अब जाते थे कोई भी अकाउंट रिकवर करना है या कुछ भी करना है तो और वीडियोज़ है फ्रेंड्स, प्लेलिस्ट है स्क्रीन के ऊपर चेक कर सकते हैं। कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video.